Hello friends, aap sabka swagat hai hamare channel pe। Aaj के इस video में हम आपके लिए बहुत ही प्यारी और खूबसूरत सी फ्लावर का डिज़ाइन लेके आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की। देखिए friends, इसके लिए हमने ये फोर प्लाई की वूल का यूज़ किया है और जो हम क्रोशिया यूज़ कर रहे हैं वो बारह नंबर का है। देखिए friends, सबसे पहले हम एक मैजिकल रिंग बनाएंगे और मैजिकल रिंग बनाने के बाद हम यहाँ से crochet पे धागा निकालेंगे। Crochet पे धागा निकालने के बाद अब यहाँ पे हम एक पफ डिज़ाइन बनाएंगे। देखिए इस तरीके से crochet पे एक धागा लेंगे, one two and three, three time crochet पे धागा लेके वन पफ डिज़ाइन बनाएंगे इस तरीके से। एक पफ डिज़ाइन बनाने के बाद यहाँ पे एक चेन लेंगे और एक चेन लेने के बाद फिर से यहाँ पे मैजिकल रिंग में हम एक पफ डिज़ाइन बनाएंगे crochet पे थ्री टाइम धागा लेके। इस तरह से friends इस मैजिकल रिंग में हमें टोटल सिक्स पफ डिज़ाइन बनाने हैं। यहाँ हम दो बना लिए हैं, तो चलिए सिक्स बना लेते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं। देखिए friends, यहाँ पे हम one two three four five six six puff design बना लिए हैं और इसे अब यहाँ पे हम जो हमने फर्स्ट चेन बनाई थी इसमें डाल के स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। और जो ये हमने मैजिकल रिंग बनाई है इसे हम ऐसे खींच देंगे। देखिए इस तरीके से ये हमारा एक राउंड में डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है बनके। अब देखिए friends क्या करना है हमें, जो ये हमने यहाँ पे पफ डिज़ाइन के बीच में ये चेन बनाई है, यहाँ पे इसे जॉइंट करेंगे स्लिप स्टिच से। स्लिप स्टिच से जॉइन करने के बाद friends यहाँ पे हम एक हाफ डबल crochet बनाएंगे। इस तरह से crochet पे तीन बार धागा लेंगे और एक बार अब यहाँ पे हम एक डबल crochet बनाएंगे, फिर से एक डबल crochet बनाएंगे, धागे पे crochet पे धागा लेंगे, ये एक बार और ये दो बार इस तरह से डबल crochet बनाएंगे। इस तरह से हमने तीन बनाए हैं, पांच हमें इसमें बनाने हैं डबल crochet, चार और ये पांच, पांच डबल crochet बनाने के बाद friend यहाँ पे एक हाफ डबल crochet बनाएंगे, ये तीनों फंदों को एक बार कर लेंगे। फिर हम यहाँ पे नेक्स्ट जो दोनों पफ डिज़ाइन के बीच में चेन बनाए थे यहाँ पे इसे स्लिप स्टिच से जॉइंट करेंगे, फिर crochet पे धागा लेंगे और एक हाफ डबल crochet बनाएंगे। फिर इसी में डाल के हम फाइव बार, पाँच बार सॉरी हाँ, डबल crochet बनाएंगे, जैसे हमने ये फर्स्ट में बनाया है। इस तरह से हमें इन सब पे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट करके एक half double crochet, five double crochet, एक हाफ डबल क्रोशिया करके ये फ्लावर बनाना है। तो चलिए सेकंड राउंड हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने यहाँ पे सिक्स के सिक्स फ्लावर्स की डिज़ाइन कंप्लीट कर लिए हैं। अब देखिए थर्ड रो में हमें क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें थ्री चेन बनानी है, one two three, three chain बनाने के बाद फ्रेंड्स जो यहाँ पे हमने इस तरह से घुमाना है और यहाँ पे जो हमारा पफ डिज़ाइन है यहाँ पर डाल के हमें इसे एक स्लिप स्टिच से ज्वाइन करना है। फिर से थ्री चेन बनानी है, one two three, three chain बनाने के बाद नेक्स्ट यहाँ इस पफ डिज़ाइन के ऊपर इसे ज्वाइंट करना है, टू, फिर से थ्री चेन। इस तरह से हमें थ्री थ्री चेन बनानी है और यहाँ पे हमें इसे ज्वाइन करना है। इस तरह से हमें यहाँ पे टोटल सिक्स चेन्स बनानी है, थ्री थ्री चेन बनानी है और स्लिप स्टिच से ज्वाइन करना है। तो चलिए ये हम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने यहाँ पे सिक्स थ्री थ्री चेन बना के ज्वाइन कर लिया है। अब देखिए क्या करना है, फिर से हम यहाँ पे जैसे हमने फर्स्ट रो में सेकंड रो में बनाई थी, पहले स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे, एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक हाफ डबल क्रोशिया, फिर एक double crochet, two double crochet. जैसे हमने स्टार्टिंग बनाए थे वैसे ही यहाँ पे हमने बनानी है डबल क्रोशिया। हमने फर्स्ट रो में फाइव डबल क्रोशिया बनाई थी, सेकंड रो में हमें सेवन डबल क्रोशिया बनानी है, three four five, five six seven, seven double crochet, फिर एक हाफ डबल क्रोशिया, एक हाफ डबल क्रोशिया। अब फिर से हम इसे यहाँ पे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे इस तरीके से, और फिर एक हाफ डबल क्रोशिया, और सेम प्रोसीजर से यहाँ पे हम फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे और हा, एक हाफ डबल क्रोशिया, एक स्लिप स्टिच। इस तरह से हमें ये second row sorry third row complete करनी है। तो चलिए हम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ये रो कंप्लीट कर लिया है और ये हमारा फ्लावर कंप्लीट है। अगर आप चाहते हैं इससे भी बड़ा बनाना तो सेम प्रोसीजर से आपको ये डिज़ाइन और बढ़ा सकते हैं। चेन्स भी आपने पीछे से बढ़ा लेनी है और ये जो हम यहाँ पे फाइव बनाए थे, यहाँ सेवन फोर, इसके बाद नाइन, इस तरह से करके बनाइएगा। तो चलिए हम बताते हैं फ्रेंड्स इस फ्लावर का हमने कहाँ यूज़ किया है। देखिए फ्रेंड्स, इस फ्लावर का हमने यूज़ ये बेबी हैट, हैट में लगाने के लिए किया है। ये बेबी गर्ल की हैट है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। आप चाहें तो इसे स्वेटर में, गेट पर्दे के डिज़ाइन में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.